दोस्तों, हम लोग पढ़ रहे हैं 6/9/2022 शिफ्ट नंबर 1। पहला प्यारा सा क्वेश्चन आपके सामने कहता है, नंदन के पास कुछ कंचे हैं, जब उसने उन कंचों को 15 बच्चों में बराबर वितरित किया तो उसने पाया कि उसके पास 2 कंचे बचे। यदि, फिर उसने कहा यदि उसने उन कंचों को 24 बच्चों और 32 बच्चों में बराबर वितरित किया तो उसके पास क्रमशः 11 और 19 कंचे बचे। लेकिन जब उन कंचों को 31 बच्चों के बीच बराबर वितरित किया गया तो उसके पास एक भी कंचा नहीं बचा था। आरंभ में नंदन के पास मौजूद कंचों की संख्या कितनी थी? बहुत प्यार से इस क्वेश्चन को देखना, क्योंकि हमें जो आंसर लाना है वो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग लाना है, वो भी एग्जैक्ट आंसर नहीं आएगा। क्वेश्चन ये होता है आसान, लेकिन इतनी बड़ी भाषा में कभी नहीं आया, भाषा में आया है इसलिए 3 स्टार दे रहा हूं, सिर्फ भाषा के कारण, अदरवाइज नहीं। समझो, कुछ कंचे हैं, नंदन के पास कुछ कंचे, जब उन्हें 15 बच्चों में बराबर देता है तब 2 कंचे बचते हैं, तो 2 कंचे बचते हैं। फिर 24 बच्चों को देता है तब 11 कंचे बचते हैं, 32 बच्चों को देता है तब 19 कंचे बचते हैं। आप ये जो शेषफल आ रहा है देखो सभी में 13 आ रहा है, 13, 13 और 13। बोलो हाँ। इसका प्रोसेस समझो, इसमें आपको एलसीएम लेना होगा किसका, 15, 24 और 32 का। यहां के इसलिए लगा दे रहे हैं क्योंकि ऑप्शंस इसके हिसाब से सेट करने पड़ेंगे। क्या एलसीएम आएगा मुझे नहीं मालूम, बस इस रेंज में लाना है इसलिए के। और जब आ जाए तो माइनस का 13 करना होगा क्योंकि 13 13 का इसमें अंतर आया और ये अब ट्रेडिशनल क्वेश्चन हो गया। अब यहां पर इसको सॉल्यूशन देखो कैसे करते हैं। हमने एलसीएम में 32 को तो घोषित कर लिया, 32 के अंदर 8 का मल्टीपल भर भर के होता है तो 8 से काटोगे 3, यहां पर 15 और 3 का एलसीएम 15 आया, तो ये इसका एक्चुअल एलसीएम हुआ माइनस के माइनस का 13। 15 दूनी 30, 3 हासिल 45, 3 48, यानी 480 के माइनस 13 आ गया। अब हमें यहां पर के का ऐसा मान रखना है कि इन रेंजों में आ जाए। देखो सभी 2300 से स्टार्ट है, अगर के का मान मैं 5 रखता हूं, 5, तो सीधे 2400 हो जाता है। तो 2400, 2350, 2370 इस टाइप से, तो हमने सीधे के बराबर 5 रखा, तो ये 2400 में 13 कम हो जाएगा, तो चौबीस सौ, सॉरी, तेईस सौ सत्तासी आ जाएगा। अब देखो 2387 किस रेंज में आ जाएगा, तो 2380 से 2390 के बीच में 2387 आएगा, तो यही इसका आंसर हो जाएगा, बाकी कहीं नहीं आएगा। तो क्वेश्चन ये ट्रेडिशनल है, आप लोगों ने दसियों बार पढ़ा होगा, यूथ 2024 में पढ़ा होगा, भले ये भाषा ना पढ़ी हो, लेकिन ये क्वेश्चन पढ़ा होगा कि बार बार रिमाइंडर सेम आते तो उसे घटाते हैं और सॉल्व करते हैं। समझ में आया कि नहीं आया? है ना प्यारा क्वेश्चन। 90% बच्चा railway की तैयारी करने वाला इसे छोड़ आएगा। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर 1 के बाद क्वेश्चन नंबर 2 कहता है 25, 31, 41 विद्यार्थियों के 3 बेंचों के औसत अंक इतने हैं, सभी विद्यार्थियों के औसत अंक ज्ञात कीजिए। प्यारे दोस्तों एक बात को समझो बहुत प्यार से, ये एक कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, 2 स्टार दे रहे हैं, इसकी कैलकुलेशन विक्की मेरे भाई समझना। देखो विद्यार्थी दिए गए हैं 25, 31 और 41, और यहां पर देखा जाए 20, 26 और 56 यहां पर आ गया। सभी बोलो हां। अब सभी विद्यार्थियों के औसत अंक ज्ञात कीजिए, ये चीजें औसत यानी एवरेज, समझना मगर प्यार से। प्यारे दोस्तों यहां पर, यहां पर अगर आपको औसत निकालना है तो हम ये मान लेते हैं, वैसे तो हमेशा हम बीसी मानते थे कि भाई इनमें से सबसे छोटा 20 होता है, आज हम 26 मान रहे हैं। सर 26 क्यों मान ले रहे हो? एक्चुअल में क्या है कि 26 मानने से ये 30 अधिक होता है और ये 6, तो मुझे गुणा करने में आसानी हो जाएगी। ठीक है, अगर 20 ही मानेंगे तो प्लस का 6, पर यहां पर गुणा करने में 36 का गुणा करना पड़ेगा। चलो ऐसे ही कर लेते हैं, जो चला आ रहा है ट्रेडिशनल हम 20 ही मान लेते हैं। हमने माना भाई जैसा हम चला आता है कि भाई 20 हमने माना कि इसका औसत मिनिमम 20 तो होगा, सारे ऑप्शंस 20 से अबव हैं। यहां देखा जाए प्लस का 6 है और यहां देखा जाए प्लस का 36 है, बोलो हां। अब प्यारे दोस्तों इस 6 का गुणा इसमें करोगे तो 6 ऐसे, छत्तीस अठारह ऐसे आया, ये एक्स्ट्रा आया। 36 का गुणा तो 36 बन जा 36, 36 चौका 144 और 144 और 3, 144 3 147, और मेरे भाई ये वैल्यू आ गई। अब कद्दू कटेगा तो सबको बटेगा, यानी इन सबको बांटना होगा। 2 3 5 4 नौ, चार तीन सात दो नौ, नाइन्टी सेवन से आपको भाग देना होगा। अब यहां पर भी हम आते हैं, इसको ईमानदारी जोड़ेंगे, छह दूनी बारह ऐसे, आठ सात पंद्रह एक सोलह हासिल एक, हासिल एक चौदह पंद्रह और एक सोलह, सोलह सौ बासठ आ गया। छह दूनी बारह दो हासिल एक, आठ सात पंद्रह एक सोलह, ठीक है। अब इसे हम लोग 97 से भाग देंगे। तो आप थोड़ा सा दिमाग लगा लो, थोड़ा सा ज्यादा लगाओगे तो परेशान हो जाओगे। आप ये देखो कि 97 से ये 17 बार तो जाएगा ही जाएगा, इसे कोई नहीं रोक सकता। सर ये कैसे? अरे आप ऐसे आ जाओ, 1662 97, 97 ऐसे लिखा तो एक बार में 16 में से 7 गया 9 आया, 16 में से 7 गया 9 आया, और 15 में से 9 गया 6, 692। अब देखो 97 तो ये 7 बार के आसपास आ रहा है, 7 से अब भी आ रहा है, तो 17 पॉइंट समथिंग, यानी 20 में 17 जोड़ दोगे, इससे थोड़ा सा आंसर अधिक आएगा, यानी 37 से अधिक। तो 37 से अधिक एक ही ऑप्शन है, यही आंसर है। लेकिन प्यारे दोस्तों अगर मैं इसमें जब अभी 20 की जगह अगर 26 ले लेता तो यहां पर यह हमारी कैलकुलेशन बहुत कम हो जाती। सर कैसे? समझो, 26 लेंगे, 26 से 20 6 कम यानी 150 कम, 26 से ये 30 ज्यादा तो 41 गुणे 30 करना बड़ा आसान होता है, 150 कम, और फिर उसके बाद 97 से तो वो बहुत जल्दी कट जाता। उम्मीद है मेरी बात को समझ गए होंगे। ये क्वेश्चन कैलकुलेशन के लिए आया, अगर नहीं समझे तो क्या करना है, तब 25 गुणे 20 प्लस 31 गुणे 26 प्लस 41 गुणे 56 divide by 25 31 41, then you will get the right answer of this one. समझ में आया? और मेरे दोस्त इन सब चीजों को हमें सीखना है, ठीक है। एक बच्चा कह रहा है PINNACLE का यूट्यूब में वीडियो, सब Prakash Sir math ऐप में सेट आपको यूट्यूब में निःशुल्क पढ़ाए जा रहे हैं, ठीक है। वो भी अभी अगर आप पढ़ोगे, वरना भविष्य में इन्हीं को पेड भी करूंगा मैं। 99 सेट 99 रुपीज आने वाले समय में, बस कंप्लीट हो जाए एक बार। यदि अल्फा और बीटा समीकरण के मूल हैं जहां, अब ये अच्छा क्वेश्चन फिर आया, अब ये, ये सब क्वेश्चन आपको किताबों में प्रॉपर नहीं मिलेंगे, ये सेट लगाने पे ही मिलेंगे। अल्फा बीटा समीकरण के मूल हैं जहां बीटा बड़ा है अल्फा से, तो इसका मान ज्ञात करो। अब देखो इसका अगर सम ऑफ द रूट्स निकालेंगे अल्फा प्लस बीटा, तो ये माइनस का बाईस बटा आठ आ जाएगा।
बोलो हाँ। और अगर मैं अल्फा इंटू बीटा निकालूंगा तो माइनस का इक्कीस बटा आठ आ जाएगा। अब यहां पर हमसे एक कंडीशन कह रहा है कि बीटा बड़ा है अल्फा से। देखो ये इसलिए बोला कि अगर आप हिट एंड ट्रायल खेलोगे, पहले बात को सुनना, हिट एंड ट्रायल खेलोगे क्योंकि बच्चा यहां खेलता है पर इसमें खेलने में भी आपको कष्ट होगा। हिट एंड ट्रायल इतना आसान हिट एंड ट्रायल नहीं है क्वेश्चन नंबर तीन में, ये बात याद रखना मेरे दोस्त। फिलहाल मैं बताने जा रहा हूं क्योंकि मुझे मालूम है, पर इतना आसान नहीं है, बात को समझो। जब हिट एंड ट्रायल आप खेलोगे तो ये याद रखना है कि जो बड़ा मान होगा वो बीटा होगा, ये याद रखना। आप हिट एंड ट्रायल मैं खेल के दिखा रहा हूं, खेला इसी से जाएगा, ऊपर वाली वैल्यू से कभी हिट एंड ट्रायल नहीं बन सकता। अब ये क्या बनेगा, इक्कीस लिखा है तो सात त्याए इक्कीस होता है, सात त्याए इक्कीस और नीचे आठ, तो आठ को दो गुणे दो गुणे दो या ऐसा भी चार गुणे दो हम यूज कर रहे हैं। अब देखो एक बार ट्राई करते हैं तीन बटा दो बीटा को, बीटा को लेते हैं तीन बटा दो और अल्फा को लेते हैं माइनस का सात बटा चार। अगर इसका सम करने से ये आता है तो तो सो गुड, वरना तो सॉल्व करना ही है। चार दूना ए, चार त्याए बारह ऐसे आ गया, चार त्याए बारह ऐसे आ गया, सात दूना चौदह नहीं आया, यानी, यानी यहां पर अभी दो हटा दो क्योंकि तीन और सात तो ऊपर बना रहेगा। अब ये हमने चार ले लिया और इसको हम लोग दो ले रहे हैं, भाई मेरी मजबूरी है उससे नहीं बन रहा है। अब यहां दो ले रहे हैं तो भाई सात बटा दो तीन बटा चार यही कर रहे हैं, तो तीन दूना छह ऐसे, सात चौक अट्ठाईस माइनस का बटा आठ, तो ये माइनस का बाईस बटा आठ आ गया। यानी हम बीटा का मान तीन बटा चार लेंगे, अल्फा का मान माइनस का सात बटा दो लेंगे। लेकिन मेरे दोस्त यहां तो हमने ले लिया, ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं वो भी करके दिखाऊंगा कि कैसे आपको ईमानदारी से निकालना होगा। इस क्वेश्चन को मैं कॉपी कर लेता हूं, अभी इसका सोल्यूशन ऐसे बता रहा हूं और फिर से बताऊंगा, ये नहीं कि अभी छोड़ दूं, ऐसा नहीं, क्योंकि यहां पर मान लो हमारी प्रैक्टिस अच्छी है तो हमने निकाल लिया कि अल्फा बीटा क्या आएगा। आसान नहीं है इस क्वेश्चन में, तभी तो तीन स्टार दिया है। अब बीटा का मान यहां रखोगे तो तीन गुणे तीन बटा चार, ये समझो कि हमने पहले करके रखा था। भाई मैं साफ बोलता हूं, अच्छा लगे या बुरा, आसान नहीं है। माइनस का सात बटा दो ऐसे, दो से ये दो गया तो माइनस, अब ये सात चौक अट्ठाईस हो गया, और तीन त्रिका नौ हो गया बटा चार, यानी आंसर आया माइनस का उन्नीस बटा चार। तो सारा मुद्दा डिपेंड करता है अल्फा और बीटा की वैल्यू को कैलकुलेट करने में। आंसर आपका ये माइनस का उन्नीस बटा चार आ गया। अब हम इसी क्वेश्चन को फिर से आते हैं, अब हम हिट एंड ट्रायल नहीं लगाते हैं तो देखो कितनी मेहनत लगेगी। क्यों? क्योंकि इतना आसान नहीं है कि हम आंसर निकाल दें जो आप ये लोग सोचते हो। ठीक है, देखो एक चीज समझो, टीचरों के चक्कर में इतना नहीं पढ़ना है कि आपकी जिंदगी के साथ खेला हो जाए। असली बात यह है, कभी-कभी समझ रहे हो ना। देखो अब इसका ईमानदारी का प्रोसेस, क्योंकि हमें अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर निकालना होगा। अल्फा माइनस बीटा का जो होल स्क्वायर होता है मेरे दोस्त, वो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर माइनस का फोर अल्फा इंटू बीटा। यहां पर पूरे प्रोसेस को समझना, इसका होल स्क्वायर करोगे तो चार सौ चौरासी ऐसे, नीचे चौसठ आ गया, माइनस का चार, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो इक्कीस बटा आठ हो जाएगा। तो चार सौ चौरासी तो ऐसे, अब ये इक्कीस तो ये हो गया चौरासी, ये भी चौरासी, अब इसमें आठ का गुणा करोगे क्योंकि एलसीएम हम चौसठ ही रखेंगे, आठ चौक बत्तीस, तीन हासिल अठहत्तर चौसठ और तीन। अब इसको जोड़ लो, चार दो चार दो छह, आठ सात पंद्रह, ग्यारह सौ छप्पन अपॉन चौसठ। ये ईमानदारी की मेहनत है। अब यहां पर भी पहले समझो, यहां पर हमने अल्फा माइनस बीटा किया, ये भी हमारा एक ब्लंडर है, मिस्टेक है। सर ऐसा क्यों? क्योंकि यहां पर हमसे बोल रहा है कि भैया बीटा बड़ा है अल्फा का, तो फॉर्मूले में कोई दिक्कत नहीं, बस यहां पर बीटा पहले रखो और ये अल्फा रखो, वरना आप कितनी भी मेहनत कर लो आंसर गलत हो जाएगा। समझ गए भाई? इसका भी होल स्क्वायर करोगे तो भी यही होता है। तो यहां बीटा बड़ा है इसलिए बीटा को हम लोग आगे रख रहे हैं। अब यहां से बीटा माइनस अल्फा का मान मेरे दोस्त क्या आएगा, ये चौंतीस का स्क्वायर होता है तो चौंतीस बटा आठ हो जाएगा। और यहां पर अल्फा प्लस बीटा हमको दिया गया है माइनस का बाईस बटा आठ। अब इसको हम अगर जोड़ेंगे तो अल्फा अल्फा गया तो टू बीटा आएगा, चौंतीस में बाईस गया, चौंतीस में बाईस गया बारह बटा आठ आया, दो से ये छह बार में गया यानी बीटा बराबर तीन बटा चार। ये ईमानदारी से, और मेरे भाई बीटा तीन बटा चार है, इसमें रख देना, अल्फा आपके सामने माइनस का सात बटा दो आएगा। अब देखो हम लोग जैसे टीचर, हम आपको साफ बताएं, हम लोग जैसे टीचर आपको यह सिखा के निकल जाएंगे कि बेटा ऐसे होता है, पर यह सोचने में आपका दिमाग का दही हो जाएगा, मैं साफ बता रहा हूं, ठीक है। ये सोचने में, क्योंकि ये आसान नहीं है, क्योंकि हमें ऐसा सेट करना होगा कि माइनस का बाईस बटा आठ बनाना पड़ेगा, वो इतना आसान नहीं होता मेरे भाई, ठीक है, समझ गए ना। तो पूरा प्रोसेस समझ में आया कि नहीं आया, सभी बोलो। और इसके बाद का सॉल्यूशन जब अल्फा बीटा निकाल लिया तो यहां रखेंगे, then you will get the right answer. तो प्यार से पढ़िए, मोहब्बत से सीखिए कि कैसे कैसे क्वेश्चन ग्रुप डी में पूछे गए हैं। आप मुझ पे ट्रस्ट करो ना, सीजीएल सीएचएसएल सबसे जहर क्वेश्चन ग्रुप डी में पूछे जा रहे हैं। हैं, ग्रुप डी की जॉब आप देख रहे हो, सीजीएल की जॉब देख रहे हो, लेकिन क्वेश्चन के लेवल देखो। इसलिए सीरियस होके पढ़ो, किताबों को प्रॉपर पढ़ो। अब ये आसान है, सीजीएल में भी बहुत सस्ते सस्ते क्वेश्चन आते हैं, ऐसा नहीं है। एक व्यक्ति 75 केएमपीएच की चाल से किसी निश्चित दूरी को 8 घंटे में तय करता है, समान दूरी को 6 घंटे में तय करने के लिए उसकी चाल कितनी है। दोनों केस में डिस्टेंस समान होगी। डिस्टेंस क्या होता है? Speed into time. Speed 75 है, टाइम 8 घंटा, दूसरे में टाइम 6, स्पीड एक्स। अब ये तो आसान है, कट्टा पिट्टी कर लो। हाँ, कहते हैं 3 से ये 25 बार, 3 से ये 2 बार, 2 से ये 4 बार, 25 सौ का 100 आंसर। आगे बढ़ो। ऋजु कोण नहीं मालूम क्या होता है, बट स्ट्रेट एंगल हमें मालूम है। ये स्ट्रेट लाइन होती है, ये स्ट्रेट एंगल होता है, 180 डिग्री, मुद्दा खत्म। एक रेलगाड़ी एक खंबे को 80 सेकंड में पार करती है, यदि रेलगाड़ी की चाल 36 kmph है तो रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी? सीधी सी बात है, डिस्टेंस बराबर स्पीड इंटू टाइम होता है। स्पीड है 36 किलोमीटर प्रति घंटा, लेकिन केएमपीएच में है दया, तो पांच बटा अठारह का गुणा करोगे मीटर पर सेकंड और 80 सेकंड खेला कर दो। 18 से ये 2 बार में गया, ये 10, 800 डिस्टेंस हो जाएगी, यानी ट्रेन की लेंथ हो जाएगी 800। बच्चा बच्चा जानता है कि जब कोई ट्रेन किसी मैन पोल फ्लैग ट्री को क्रॉस करती है तो अपनी लेंथ को क्रॉस करती है। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो इन चीजों को हमें समझना है। बात समझ में आई कि नहीं आई? चलिए क्वेश्चन नंबर 6 के बाद क्वेश्चन नंबर 7। अब ये क्वेश्चन 2 स्टार का है। एक बच्चा मैसेज लिख रहा है कि Pinnacle बुक, Pinnacle कौन सी बुक, Pinnacle 6200 मैथ कि Pinnacle 6 एडिशन? एक बार लिख दो, मैं थोड़ी देर में रिप्लाई दे दूंगा। हाँ, ध्यान दो क्वेश्चन पे। अब ये क्वेश्चन, अब SSC में जाकर सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन देख लेना और railway का क्वेश्चन देख लो। ये झोंके पड़ा है कैलकुलेशन, पहले समझो। हाँ देखो दया, 89 ऐसे रखोगे, डसने के लिए आया है मुझे।
थ्री थ्री सिक्स, तीन सौ एक ऐसे इंटू ऐसे। पेशेंस रखना क्योंकि सावधानी हटी तुरंत गलत होगा। 50 में 3 से भाग दोगे तो ये 50 बटा तीन प्लस का सात बटा छह लिखा हुआ है, तो आप एलसीएम लो, तो एलसीएम लोगे तो यहां पर तो ये 100 हो जाएगा और ये 7 रहेगा, यानी 107 बटा छह आ गया। ये इसकी वैल्यू 107 बटा छह यानी अड़सठ माइनस एक सौ सात बटा छह हो गया। बोलो हाँ, ये हो गया मेरे दोस्त। अभी पेशेंस रखना पड़ेगा। फिर उसके बाद अच्छा ये यहां पर चल रहा है, इसके बाद अलग से है प्लस का 67। अभी ध्यान देना। अब यहां अड़छंग अड़तालीस, चार हासिल, छचरंग छत्तीस और चार, चार सौ आठ माइनस एक सौ सात, तो ये हो जाएगा 301, खेल गए ना, बटा छह और 336 ऐसे अपॉन 301 ऐसे गुणे में और 89 और ये प्लस का 67, इसका इसका हैप्पी बर्थडे। अब यहां काटो, छचरंग छह पंचे तीस, मोदी जी छप्पन आ गए, 67 और 89। देख रहे हो पेशेंस मेरे अंदर कितना है। इसको किया तो प्लस का 11 आएगा, यानी 100 इज द राइट आंसर। भाई यहां पर छप्पन सड़सठ का अंतर 11, 89 में जोड़ोगे तो 100 आ जाएगा। 90% railway के बच्चे से गलत हो जाएगा। अच्छा एक मैम लिख रही है Pinnacle, हे देवी ऐसे हाथ जोड़े ऐसे, Pinnacle बासठ सौ math Prakash sir math app में कोर्स है, 199 पे कीजिए, पूरी किताब का सोल्यूशन देख लीजिए। अब मुद्दा खत्म, आगे बढ़ते हैं। एक साल पहले, मतलब एक साल क्या 8 महीने पहले कंप्लीट कर दिया है, कोर्स है वो, हर चीज फ्री नहीं मिलती है। यदि आय में 500 की वृद्धि होती है तो उपभोग में कितनी वृद्धि होगी? लेकिन यहां हमसे कह रहा है एमपीसी, ये मुझे मालूम नहीं क्या होता है, पर एमपीसी का मतलब 0.5 बोल रहा है, ठीक है। तो एमपीसी 0.5 बोल रहा है तो 500 में 0.5 का मतलब एक बटा दो, ढाई सौ आंसर आ जाएगा। यही आंसर। एक आयताकार मैदान की भुजाओं की लंबाई इतनी है। अब समझना इस क्वेश्चन को बहुत पेशेंस से।
एक आयताकार मैदान की लंबाई इतना है, लंबाई इतना, चौड़ाई इतना, इसका क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल इन दोनों का गुणा ही होता है, यानी 77 इंटू फिफ्टी। इसका क्षेत्रफल एक वृत्ताकार मैदान के क्षेत्रफल, अब वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है मेरे दोस्त, पाई आर स्क्वायर, पाई की वैल्यू होती है बाईस बटा सात आर स्क्वायर, यहां कट्टा पिट्टी चलेगा। देखो दो से ये 25 बार, ये 11 बार, 11 से ये 7 बार, 7 और 25, यानी आर बराबर 35 आ गया। अब हमसे कह रहा वृत्ताकार मैदान की परिधि ज्ञात करो, तो सीधे 44 गुणे सात, सात चौक अट्ठाईस, दो हासिल, अट्ठाईस दो तीस, तीन सौ आठ, लो ऑप्शन में नहीं है, वृत्ताकार नहीं, पैंतालीस गुणे पांच, दो सौ बीस होगा, sorry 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 बता रहे ये क्यों ज्यादा भावनाओं में बह गया था मैं। पांच चौको बीस, बाईस, दो सौ बीस, दो सौ बीस। अब ये मैंने 220 कैसे निकाला पहले उसको समझो, वरना फिर जनरल तरीका तो है ही कि त्रिज्या रख के आंसर के भाई दो ऐसे, बाईस बटा सात ऐसे, त्रिज्या हमको 35 दी गई है, तो 7 से ये 5 बार, ये 10 और ये तो 220 आ जाएगा। लेकिन मैं इसमें क्यों जा रहा था पहले समझो। मैंने आपको यूथ 2024 में सर्कल जब पढ़ाया तो मैंने बताया कि अगर त्रिज्या आर, आर अगर 7 है तो सरकमफेरेंस आपका 44 हो जाएगा, दिख रहा है ना, और एरिया जो होगा वो 154 होगा। मैंने बताया कि त्रिज्या में अगर x का गुणा हो रहा है तो सरकमफेरेंस में भी x का और एरिया में भी x स्क्वायर का। तो मैंने देखा कि ये 35 है तो 7 पना 35 यानी x का मान 5, इसलिए मैं 44 पंजा कर रहा था। 220 इज द राइट आंसर। चलिए क्लियर है सभी, बोलो हाँ, मजा आ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन, अब देखो ये क्वेश्चन इस पैटर्न के क्वेश्चन भर भर के आ रहे हैं। आप 2023 सीजीएल प्री में भी ऐसे क्वेश्चन हमको देखने को मिले थे, पर ये 2022 में ग्रुप डी में आए हैं, समझे नहीं। अब ये क्वेश्चन कुछ ज्यादा ही अपर लेवल का दे दिया है, देना नहीं चाहिए ग्रुप डी में। अब मालूम है एक क्वेश्चन नहीं, ये चार क्वेश्चन एक साथ सॉल्व करवा रहा है। असली मुद्दा ये है, समझो। किसी भी संख्या में खरीदे गए खिलौने 12% 15% की क्रमिक छूट है। देखो ये दो छूटे हैं, मैं इससे पहले भी डिस्कशन कर चुका हूं कि इस चीज को कैसे तेजी करते हैं, फिर भी हम बता रहे हैं। X plus Y, X Y upon hundred, दो क्रमिक छूटे हैं, एक 12% एक 15%, दोनों का गुणा 180 यानी 1.8, ठीक है, 27 यानी ये 25.2 आ जाएगा, ठीक है।
हाँ 25.2 आ जाएगा माइनस का। पर एक चीज समझो, इसमें खासियत क्या होती है, 12 15 का सम 27 है, 15 10 2 का सम भी 27 है, लेकिन यहां दो बार में, यहां तीन बार में, तो ज्यादा डिस्काउंट इसमें मिल रहा है, ये कम डिस्काउंट मिल रहा है। आप करके भले देखो, इसको दो बार में करोगे तो दो बार अप्लाई कर दो फॉर्मूले को, मान लो सौ, यही कर लो, माइनस पंद्रह माइनस दस दोनों का गुणा डेढ़ सौ बटा यानी वन पॉइंट फाइव, ये आ जाएगा पच्चीस यानी साढ़े तेईस हो गया। हाँ माइनस का दो, फिर तो तेईस दूना छियालीस एक सैतालीस, दशमलव लगा है, फिर सौ से भाग, तो ये और ज्यादा खिचड़ी पका रहा है, ऐसे करके सर ये सैतालीस पैसे ये मेंटेन। तो आप यहां देखो, यहां देखो ये पच्चीस रुपया पचास पैसा हुआ और सैतालीस जोड़ रहे हो तो ये पच्चीस रुपए पचास पैसा सैतालीस जोड़ रहे हो तो यहां पच्चीस पॉइंट समथिंग मतलब तीन पैसे के आसपास, ये पच्चीस पॉइंट टू यानी ये ज्यादा डिस्काउंट दे रहा है और ये कम दे रहा है। तो इन दोनों में तो क्लियर हो गया कि ए भैया बड़े हैं बी से, अभी बाकी में नहीं। फिर कह रहा है पहले तीन खिलौने पर चालीस, ये भाषा बदल दी इसने कि पहले तीन खिलौने पे चालीस परसेंट, उसके बाद पंद्रह की पंद्रह परसेंट। तो यहां बोल रहा है महिला दस खिलौने खरीद रही है, तो समझो तीन खिलौने पे चालीस परसेंट, फिर उसके बाद सात खिलौने पे पंद्रह परसेंट, तो चालीस त्याए एक सौ बीस और पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, और मेरे दोस्त दस से भाग दोगे। तो यहां पर जब आप खेल रहे हो तो ये सब क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, हम उलझन होती है ऐसे क्वेश्चनों से। तो दो सौ पच्चीस यानी ये बाईस पॉइंट पांच परसेंट की छूट मिल रही है, पर ज्यादा किसमें है पच्चीस पॉइंट टू, तो यानी ये भी छूट बेकार है। अब यहां कह रहा है दस खिलौने खरीदने पे दो मुफ्त पाए, यानी बारह का एमआरपी, बारह का एमआरपी लगा, पेमेंट आपने दस की की, यानी छह का पांच, छह का पांच यानी एक अंतर बटा छह गुणे हंड्रेड, यानी सोलह सही दो बटा तीन। तो हमसे कह रहा सर्वाधिक लाभ किसमें है, कौन सी स्कीम में, तो पहली स्कीम में। A is the right answer. अब कोई आपको ये फर्जी ज्ञान देके चला जाए, ऑब्जर्वेशन से मार दो, ऑब्जर्वेशन से, ऑब्जर्वेशन से पहला और दूसरा स्टेटमेंट तो ठीक है, बाकी दो स्टेटमेंट को हमें पढ़ना पड़ेगा। अगर यहां दो खिलौने की जगह पांच बोल देता, सात बोल देता, तो हमको ऐसे करके डस लेता। हाँ मैं साफ बता रहा हूं। और यहां पर क्या कहते हैं, यहां चालीस परसेंट छूट है, यहां पंद्रह की जगह पच्चीस परसेंट छूट दे देता तो हमको डबल डस लेता। तो ये चीजों को हमें करना पड़ेगा। ऐसे लेवल के क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं और बच्चा नहीं पढ़ रहा तो मैं क्या करूं? क्लियर है?
अब एक बच्चा लिख रहा है, उसका नाम खान सर है, ठीक है। मेरे दोस्त इसके विषय में अभी मैं कोई जानकारी नहीं दे रहा हूं, आगे पढ़ते हैं, ठीक है। हाँ, मान लीजिए x वह बड़ी सी बड़ी संख्या है जिसे इतने को विभाजित करने पर इतना शेषफल आया x के अंकों का। देख रहे हो इस क्वेश्चन में जो ये शेषफल आता है ना मेरे भाई, इसमें घटाना होता है, इसमें 22 घटाना होगा, इसमें 45 घटाना होगा और इसमें 55 घटाना होगा। पहले बोलो हाँ, तो ये 7050 हो जाएगा मेरे दोस्त। ये जीरो ऐसे, 10 में से 4 गया 6 ऐसे, 840 हो जाएगा। 12 में से 5 गया 7, 98, ये इसका हमें एचसीएफ लेना होगा। और ये अभी आसान क्वेश्चन नहीं है, <coughs> एक्चुअल में आसान इसलिए नहीं है दया, यहां हमसे कह रहा है एक्स के अंकों का योग ज्ञात कीजिए। देख रहे हो दया, एक्स के अंकों का योग ज्ञात कीजिए। लगाओ दिमाग, सभी लोग लगाओ दिमाग, देखें कि क्या आप सॉल्व कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। तो भैया इसे कहते हैं असली सेट। अब जब आप लोग ऐसे सेटों को नहीं लगाओगे तो मेरे दोस्त खेला हो जाएगा, खेला अंधी आंसर में, समझ रहे हो ना, अंधी आंसर में क्या हो जाएगा, खेला। और ऐसा नहीं है कि कोई रॉकेट साइंस, युद्ध 2024 पढ़ी है, भर भर के ये क्वेश्चन। यहां पर ये नहीं कि ऑप्शन से चले गए कि सर 2 का मल्टीपल है तो 5 7 होगा नहीं, सर ये 3 का मल्टीपल है तो आंसर 6, मुद्दा खत्म। ऐसा नहीं, वो भले आंसर 6 निकला है वो बात की बात है, समझे नहीं। हमें इसका एचसीएफ निकालना होगा, उसके बाद आंसर आएगा। समझो, देखो यहां दिख रहा है, यहां देखो एक तरीके से दिख रहा है, ये 50 लिखा है, ये 60 लिखा है, ये 70, इसीलिए दिख रहा है। हमने जो आपको निंजा टेक्निक बताई है, मैं उसी टेक्निक को ही फॉलो करूंगा। हमने आपको टेक्निक ये बताई है, दो नियरेस्ट वैल्यू का अंतर ले लो, दो नियरेस्ट, तो इन दो नियरेस्ट ये भी हैं और ये भी नियरेस्ट ही हैं, अंतर लोगे तो कहीं ना कहीं 10 ऐसे 1410 आ जाएगा। अब 1410 में देखो किसका गुणा, 7 का गुणा करने है, 5 का गुणा करने से ये आ रहा है कि नहीं आ रहा, 6 का गुणा करने से ये आ रहा है, चौदह सत्ते अट्ठानवे आ रहा है कि नहीं आ रहा, देख लो। इसका मतलब इसका एचसीएफ ये और इसके अंकों का योग निकालना है दया, 6 इज द राइट आंसर। ये है ग्रुप डी के सेट, समझ गए, हल्के में लियो। हाँ आसान आते हैं। अब जैसे ये क्वेश्चन है, अगर इसको सॉल्व करोगे ईमानदारी से तो भले ये कैलकुलेटिव हो जाए, फिलहाल है नहीं, हम ईमानदारी से कर देंगे। जनरली बात करें देखो इसमें दो ट्रिक्स है समझो, वैसे तो 4-5 ट्रिक है अपने पास। पहली ट्रिक ये समझो कि जिन क्वेश्चन में कॉस सेक दिख जाता है तो जनरली लोग ए बराबर 45 डिग्री पुट कर देते हैं। हाँ, साइन 45 की वैल्यू 1/√2, कॉसेक 45 की वैल्यू रूट टू होती है, इसका होल स्क्वायर। और जो चीज यहां का निकल आया, क्योंकि कॉस 45 की वैल्यू भी वन बाई रूट टू, सेक 45 भी रूट टू, तो वही चीज तो यहां दो का गुणा हो जाएगा। अब यहां पर थोड़ा सा खेल लो, ये तीन बटा रूट टू हो जाएगा, इसका स्क्वायर करना होगा तो ये कट जाएगा, यानी नौ आ जाएगा। ऑप्शंस में जाओ, कहां नौ बन रहा है, जब रूट टू रखोगे तो ये दो माइनस का दो स्वाहा, दो प्लस दो, इसमें बन जाएगा पांच दो सात दो नौ, इसमें root two plus root two नहीं बनेगा, इसमें दो माइनस का और इसमें प्लस का दो नहीं बनेगा, यानी options B is the right answer of this one. ये इसका आंसर कब, जब ए बराबर 45 रख रहे हैं। अब जैसे मान लो आपको ये चीज नहीं मालूम कि सर जी कहां रखें, ठीक है, तो फिर खेला और है, समझो कुछ नहीं करना, होल स्क्वायर तो खोलना आता है ना। देखो यहां पर क्या, sine square A plus cosec square A और two sine A cosec A वो कट जाएगा, वो वन हो जाएगा, इसलिए नहीं लिख रहे। सेम चीज cos square A sec square A और समझ गए ना, टू लिख देंगे क्योंकि कॉस ए सेक ए कट जाएगा। और यहां पर देखो इन दोनों का भरत मिलाप हो जाएगा तो वो एक हो जाएंगे ना दोनों, तो दो दो चार एक पांच, और बाकी सेक स्क्वायर ए और कॉसेक स्क्वायर ए आ जाएगा, है ना सरल। लेकिन होल स्क्वायर खोलना तो आना चाहिए सही से। आ गया क्वेश्चन फिर से, एक बिक्री के दौरान 200 बटा तीन परसेंट, देखो एक्चुअल में ये वैल्यू जो थी वो ये छपी हुई थी पेपर में, मैं बता दे रहा हूं, मेरा टाइपिस्ट वैसे टाइप नहीं करता है कभी कभी। छाछठ से दो बटा तीन परसेंटेज को ही हम लोग दो सौ बटा तीन परसेंटेज बोलते हैं, और इसी को समाज ए दो बटा तीन के नाम से भी जानता है, ठीक है। परसेंटेज चैप्टर में पढ़ा होगा तैंतीस सही एक बटा तीन, वन बाई थ्री, तो छाछठ से दो बटा तीन परसेंट को दो बटा तीन। तो कोई सामान है जिसका छब्बीस परसेंट लाभ पर बेचता है, शेष माल का पच्चीस परसेंट। अब ये पच्चीस परसेंट बोल दिया ना, तो अब ट्रिक को समझना, एक स्टार दे देते हैं, ट्रिक को समझना। ट्रिक क्यों? क्योंकि इसके नीचे तीन आता है, इसके नीचे चार, तो हमने बारह वस्तुएं मान ली। कितनी? टोटल बारह वस्तुएं मान ली। अब हम क्वेश्चन को स्टार्टिंग से पढ़ेंगे तो आसान हो जाएगा। एक बिक्री के दौरान दो सौ बटा तीन यानी दो बटा तीन, तो इसका दो बटा तीन करोगे, तीन से चार दुना आठ, आठ वस्तु को छब्बीस परसेंट लाभ पर बेचता है। फिर कहता है शेष, तो शेष बचे चार, और चार का पच्चीस परसेंट यानी एक बटा चार, यानी एक वस्तु को वह बीस परसेंट लाभ पर बेचता है। देख रहे हो दया, फिर इसके बाद शेष बची वस्तु को तीन पर, मतलब चालीस परसेंट हानि पर, तो ये चालीस परसेंट और ओवरऑल चाहिए तो ये अड़छंग अड़तालीस चार हासिल सोलह चार बीस, अड़तालीस सोलह चार बीस, ये तो बीस ही रहेगा प्लस का, लेकिन मेरे दोस्त ये माइनस का एक सौ बीस आएगा और कद्दू कटेगा इन बारह को बटेगा, तो देखा जाए एक सौ आठ बटा बारह नौ परसेंट आंसर। ओवरऑल नौ परसेंट का उसको क्या होगा, लाभ होगा, लाभ होगा, लाभ। समझे कि नहीं समझे? नहीं समझे। जैसे मैं टमाटर बेचने वाला हूं, पहले मेरी बात सुनो, टमाटर, एक टमाटर का एग्जांपल सबसे बेहतर बैठता है। मैं टमाटर बेचने वाला हूं, शुरुआत में ठिलिया लेके निकला। अब ये ना सोचना टमाटर बेचने वाला बहुत गरीब होता है। अभी टमाटर का रेट जो मार्केट में है आज की डेट में, आज तारीख कौन सी है, दस दस दो हजार चौबीस की बात कर रहा हूं, सेब से महंगा आज की डेट में टमाटर है, देसी टमाटर। कभी लेने गए हो तो मालूम होगा, हाँ, वरना मम्मी पापा ही जाते हैं, भैया भाई, ठीक है, हो सकता जाते हो। तो टमाटर मैं लेके आया ठिलिया में, अब लोग कस्टमर आ गए, अच्छा अच्छा छाटेंगे, वैसे भी महंगा उसमें भी बढ़िया छाटेंगे, तो छब्बीस परसेंट लाभ कमाना है, मोटा मोटा फ्रेश माल बिल्कुल आप उठा ले जा रहे हो। फिर उसके बाद थोड़ा सा अब छट गया माल, तो अब हमने क्या बीस परसेंट लाभ कमाया। अब उसके बाद बिल्कुल गले गले टमाटर, अरे, समझ रहे हैं, अरे टमाटर सॉस वगैरह में, क्योंकि समझ गए ना टमाटर का तो यूज होता है, तो वही वाले टमाटर। तो अब मैं चालीस परसेंट हानि पर बेच रहा हूं, तब भी मैंने ओवरऑल नौ परसेंट का लाभ कमा लिया। ये पॉलिसी होती है और ये बिजनेस का रूल होता है, ठीक है, ठीक है। सेब से महंगा टमाटर है आज की डेट में। और, और देखो आपको पता है भारत की मीडिया कहीं टमाटर पे चर्चा नहीं हो रही है, जबकि इतना महंगा चल रहा है। <laughs> समझे नहीं तो सब मैं क्या कहूं। इसका एलसीएम ले लूं, टू एक्स स्क्वायर माइनस का ग्यारह एक्स छह दूनी बारह इज इक्वल टू जीरो। अब मेरे दोस्त इसको सॉल्व करना है तो माइनस प्लस, तो प्लस प्लस हो जाएगा, बारह दूनी चौबीस, तो आठ तीना चौबीस होता है। अब दो से भाग दे दो तो ये इसके रूट्स आ जाएंगे चार और तीन बटा दो। अब जिस बच्चे को इसकी टेक्निक नहीं मालूम कि कैसे सर कर देते हैं, नवीन अंगणित आर एस अग्रवाल का मैंने यूट्यूब पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन कंप्लीट कर दिया है, सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन कराए हैं। शुरुआत का पहला लेक्चर पढ़ लेना, आत्मा खुश हो जाएगी कि कैसे तेजी से निकालते हैं।
R S, R S AGGARWAL की बात कर रहा हूं। अठारह बहत्तर का तृतीय अनुपाती थर्ड प्रोपोर्शनल, समझो होता क्या है, जैसे A is to B double is to B is to C, तो इस सी को हम लोग थर्ड प्रोपोर्शनल बोलते हैं। देखो सॉल्व करने के कई तरीके होते हैं, मैं सब बता रहा हूं। A upon B, B upon C, तो पहले तो ऐसे करके बी स्क्वायर बराबर ए सी, तब यहां से सी निकालते हैं हम लोग, बी स्क्वायर अपॉन ए, ये होता है सी थर्ड प्रोपोर्शनल। अब मार्केट में टेक्निक बढ़ती जा रही है कि इन दोनों का जो गुणनफल होता है दया, वो इन दोनों के गुणनफल के बराबर, यानी बी स्क्वायर बराबर ए सी के, यानी सी बराबर सीधे बी स्क्वायर अपॉन ए होता है। और इसे याद करना चाहिए, युद्ध 2024 पढ़ा होगा मुझसे। बहत्तर गुणे बहत्तर ऐसे और नीचे ए, अब नीचे ए क्या है मेरे दोस्त, अठारह, अठारह से भाग देंगे चार बार में, बहत्तर चौका दो सौ अट्ठासी। हाँ आज ही से पाड़ा आता है, बहत्तर चौका आता है मुझे। तो पंद्रह का आंसर आप लोग समझ गए होंगे। बोलो बोलो, टेल टेल। चलिए थोड़ा सा फास्ट हो जाएंगे अब। कहता प्रत्येक विषय का पूर्णांक सौ है, ए द्वारा हिंदी, ए द्वारा, ए द्वारा हिंदी में छियासी, बी द्वारा अंग्रेजी में प्राप्त अंकों का, बी द्वारा अंग्रेजी में प्राप्त अंकों का योगफल तो छियासी चौहत्तर होता है एक सौ साठ, और सी द्वारा अंग्रेजी और डी द्वारा विज्ञान में, सी द्वारा, सी द्वारा अंग्रेजी में और डी द्वारा विज्ञान में, इन दोनों का योग एक सौ चालीस। इसका रेशियो पूछ रहा है मेरे दोस्त, आठ और सात का रेशियो हो जाएगा, eight is to seven is the right answer. Question number सोलह का जो सही आंसर है eight is to seven, eight is to seven हो जाएगा। सभी बोलो हाँ। अच्छा विक्की एक क्वेश्चन पे चर्चा करें कि सर आपने बोला था कि डिस्काउंट पे डिस्काउंट, डिस्काउंट पे डिस्काउंट, सिंगल डिस्काउंट। मेरे भाई ये एक वस्तु नहीं है विक्की मेरे भाई, ये अलग वस्तु है मेरे भाई। आप जो बोल रहे हो इस क्वेश्चन में समझो, यहां पर हमने बारह यूनिट टमाटर लाए, एक यूनिट नहीं है, बारह यूनिट टमाटर है। बारह यूनिट पे हम लोग खेल रहे हैं कि उसका कुछ भाग इतने पे बेचा, फिर कुछ भाग इतने पे, कुछ भाग इतने पे। वो सिंगल आर्टिकल पे डिस्काउंट पे डिस्काउंट चलता है मेरे देवता। हाँ यहां वस्तु बदल गई ना। अब यहां फिर प्यारा क्वेश्चन देख लो, ये railway क्वेश्चन है, देख पढ़ेंगे नहीं हम, ठीक है, हम तो वही लगाएंगे पासिण दो हजार अठारह के क्वेश्चन। हाँ, A L P R R B J, अरे लेटेस्ट देखो तो कहां तक जा रहा है। बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक ठोस धात्विक गोले को पिघलाकर, बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक ठोस धात्विक गोले को पिघलाकर, बात को समझना, सत्ताईस एक समान गोले के रूप में ढाला जाता है, ऐसा बोल रहा है। अच्छा देखो, पिघलाया गया यानी आयतन का मैटर है, चार बटा तीन पाई और बारह का क्यूब होगा, सत्ताईस एक समान तो सत्ताईस चार बटा तीन पाई आर क्यूब, यहां से चार पाई ये कट गया, सत्ताईस से ये भी जा रहा है, मतलब तीन, तीन का क्यूब होता है ना, ये चार का क्यूब बराबर आर, आर बराबर चार आ गया, तो छोटे के गोले की त्रिज्या चार हो गई। अब आगे कहानी समझो, मूल गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल चार पाई और बारह है तो बारह का स्क्वायर, और इस प्रकार निर्मित छह गोले का तो छह और हर गोले का चार पाई चार का स्क्वायर, क्योंकि छुटके का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात ये करना है। और मेरे दोस्त यहां पर भी कट्टा करना है ऐसे, चार के स्क्वायर से ये तीन का स्क्वायर आता है, यानी नौ और छह समाज इसी को तीन और दो बोलता है। देख लो, और मैं सारे के सारे सेट सीजीएल के छत्तीसों कराऊंगा, CHSL कराया है, यूपी पुलिस कांस्टेबल कराया है, इसीलिए कराया है। अच्छा एक साथ चार क्वेश्चन थे मेरे भाई, अच्छा अच्छा, वो तो सिंगल डिस्काउंट है ना, उसमें करना है, वो तो मेहनत का क्वेश्चन ही है। पच्चीस ग्राम को किलोग्राम में बदले उत्तर, देखो पच्चीस को किलोग्राम यानी हजार से भाग दे दो तो मेरे भाई एक बटा चालीस आ जाएगा, वन अपॉन फोर्टी। ये क्वेश्चन आसान है, बस पेशेंस रखना है। देखो ये क्वेश्चन एक तरीके से चोर पुलिस वाला भी है, चोर चोरी करके भागा इतने बजे, मान लो यही, इसी को मैं चोर पुलिस करके समझा रहा हूं। चोर ढाई बजे चोरी करके भागा पचहत्तर की स्पीड से, पुलिस को साढ़े चार बजे मालूम चला नब्बे की स्पीड से सेम डायरेक्शन में, कितनी दूरी में पकड़ा गया चोर, समझ गए ना, बस वही क्वेश्चन है। यहां ट्रेन इन करके संपर्क क्रांति, अच्छी ट्रेन है, कानपुर से भी चलती है, दिल्ली से चेन्नई के लिए, अच्छा इधर रूट पे भी चल रही होगी। संपर्क क्रांति एक्सप्रेस ढाई बजे पचहत्तर की स्पीड से मोटा मोटा ये समझो, ये ढाई बजे चल रहा है, ये साढ़े सोलह, तो ये दो घंटा पहले चलेगा ना भाई। मैं मैं चोर समझू, मैं चोर हूं, आप पुलिस हो। मैंने ढाई बजे चोरी करके भागा पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से दिल्ली से चेन्नई की ओर। आपको मालूम चला, आप पुलिस हो, साढ़े चार बजे मालूम चला आप नब्बे की स्पीड से दिल्ली की चेन्नई की ओर भाग रहे हो। तो मैं आपसे पहले दो, दो मतलब दो घंटे एक्स्ट्रा चला ना, तो पचहत्तर दूना डेढ़ सौ किलोमीटर मैं आपसे आगे हूं पहले। अब आ, हम दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं, सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं, सेम डायरेक्शन में रिलेटिव स्पीड लेते हैं, पचहत्तर नब्बे का अंतर आया पंद्रह, यानी दस घंटे के बाद मैं पकड़ा गया आपके द्वारा। पहले बोलो हाँ। यहां समय नहीं पूछा गया कि चोर कब पकड़ा गया, यानी ट्रेन कब क्रॉस कर रही है, यह नहीं पूछा गया। कह रहा दिल्ली से कितनी दूरी पर दोनों रेलगाड़ियों का भरत मिलाप हुआ। तो मेरे भाई आपकी स्पीड नब्बे है ना, तो नब्बे में दस का गुणा कर दो, नौ सौ आ जाएगा। अगर मेरी स्पीड में आना है कि सर आप, तो पचहत्तर में दस का गुणा तो करना ही करना है, और शुरुआत का डेढ़ सौ और जोड़ना है तो नौ सौ आएगा। तो नौ सौ किलोमीटर की दूरी पे मैं पकड़ा जाऊंगा। समझ गए ना? तो और पुलिस से ज्यादा समझ में आता है ये क्वेश्चन। किसी को कोई डाउट? ये क्वेश्चन ओरल बनने वाला था। बोलो। एक बच्चा कह रहा है टेल का मतलब क्या होता है? अरे मेरे देवता, देखो कुछ क्या होते हैं कि कभी-कभी कुछ अलग-अलग शब्द निकलते रहते हैं। जब हमने यूट्यूब में पढ़ाना चालू किया था तो हम चिल्लाते थे मम्मा क्या कहती है, मम्मा क्या कहती है, हैं पढ़ेगा इंडिया बढ़ेगा इंडिया, इस टाइप से ये अपने आप से बदलते भी रहते हैं। ठीक है, आप अभी कह रहे हो कि टेल टेल क्या है, बोलो बोलो टेल टेल, अरे इस शब्द को भी हम बदल देंगे आने वाले समय में। समय का बदलाव है, फीलिंग से पढ़ो मेरे भाई। हाँ, रात को पढ़ा रहे हैं, इसमें भी तुम धरने में बैठे हो, हैं वाई दिस कोलावरी डी, तो कोलावरी डी का है उसमें धरना दोगे। अरे सीखो मेरे दोस्त, हद करे हो। कहां गए? कह रहा फोर पॉइंट फाइव सिक्स, देखो four point five six seven six seven six seven. तो इसका मतलब जब ये क्वेश्चन आया होगा पेपर में तो वो एक्चुअल में ये था, वो समझ गए ना, मेरा टाइपिस्ट बना नहीं पा रहा है, इसको बना दिया आज उसने ऐसे, क्योंकि यहां इंटू करने में उसको दिक्कत हो रही होगी। तो ये एक्चुअल क्वेश्चन ये था मेरे भाई। तो देखो सभी के स्टार्टिंग में चार बैठा हुआ है, तो इसकी निंजा टेक्निक क्या होती है, जितने पे छतरी उतने नौ, दशमलव के बाद तीन डिजिट तो जीरो, कहते सारे सिंबल को हटा दो, वो पार्ट घटाओ जेमा छतरी ना हो तो पैंतालीस घटा दो।
सात में से पांच गया दो, दो पैंतालीस सौ बाईस आ गया, नौ सौ नब्बे। तो सभी में चार है तो नौ सौ नब्बे गुणे चार कर लो है, और पैंतालीस सौ बाईस में घटा लो, जीरो नचौक छत्तीस तीन हाथ से और छत्तीस तीन उनतालीस, उनतालीस सौ साठ, फोर फाइव टू टू घटाना पड़ेगा भाई। देखो ये चार प्लस समथिंग में क्या आ रहा है, आ, दो ऐसे आएगा, बारह में से छह ऐसे आएगा और चवालीस, पांच सौ बासठ आएगा, पांच सौ बासठ बटा नौ सौ नब्बे। अभी ये भी कट रहा है मेरे दोस्त, तो ये चार ऐसे कहीं कटा है, हाँ दो सौ इक्यासी अपॉन चार सौ पिचानवे, ये आंसर आएगा। This is the right answer of this one. समझ गए सभी? बोलो। अब कहते हो सर आपने यहां कुन्ने में क्यों लिखा, आप कर नहीं सकते थे। देखो हम लोग ईमानदारी से सॉल्यूशन कर रहे हैं तो ऐसे किए जाते हैं मेरे भाई। समझ में आया? एक बच्चा कह रहा है कि कितना वीडियो होगा, देखो मुझे अब इतना याद नहीं है, यूट्यूब में प्लेलिस्ट काउंट कर लो, उसमें पचास साठ वीडियो और बढ़ा लो, ठीक है। अब इतना मुझे याद नहीं है अब हर चीज का, इतना पढ़ा देते खुद ही नहीं याद रहता। पचहत्तर सौ की धनराशि साधारण ब्याज की किस वार्षिक दर से सात वर्षों में इतना हो जाएगी? तो आप इसको S I is equal to P R T by hundred से कर लो, ज्यादा दिमाग मत लगाओ। पचास रुपया ऐसे आएगा, बारह में से पांच गया सात आएगा, सत्रह सौ पचास रुपया। प्रिंसिपल हमको पचहत्तर सौ रुपया दिया है, टाइम सात दिया है, रेट निकालना है बटा सौ, दो जीरो से दो जीरो चले गए, सीधी सी बात, ऐसे काट लो, सात से इसको काट लो, जाएगा ढाई सौ बार में, पच्चीस त्याए पच्चीस दस से, यानी दस बटा तीन, आ, तीन सही एक बटा तीन परसेंट आंसर। पेपर में ये होगा, पर यहां हमारा टाइपिस्ट, समझ गए ना, ten by three percentage is the right answer. ये क्वेश्चन आ रहा है, आंकड़े का माध्य ज्ञात करो तो फॉर्मूला याद होना चाहिए। बहुलक को इंग्लिश में मोड बोलते हैं, थ्री टाइम्स मीडियन यानी माध्यिका और टू टाइम्स माध्य, समझ गए, यानी इसे मोड बोलते हैं, इसे मीडियन बोलते हैं और इसे मीन बोलते हैं। बस उठा के रख दो मेरे दोस्त। तो कहीं ना कहीं हमको बहुलक का मान तेईस पॉइंट सिक्स ऐसे दिया गया, ठीक है। ऐसा करो, तीन गुना माध्यिका यानी ये वैल्यू इधर गई, ये इधर आई, तो चौबीस तिहाई बहत्तर ऐसे बराबर दो माध्य, देख रहे हो नशेबाजी, बहत्तर माइनस ऐसे दो मीन, ये लिख दिया। दो से काट दो, ये छत्तीस बार में गया और ये ग्यारह पॉइंट एट, बस घटा दो, कोई ना कोई तो मैच करेगा, पॉइंट टू और पांच में से एक गया चार, चौबीस दशमलव दो आंसर आ जाएगा, बाकी भूल चूक लेनी देनी। तो बाईस का आंसर चौबीस दशमलव दो आएगा, चौबीस दशमलव दो। क्या किसी बच्चे को कोई आपत्ति बाईस नंबर पे? बोलो बोलो। चलिए बाईस के बाद तेईस नंबर, यहां कहता है एक त्रिभुज की समान भुजाओं के सम्मुख कोण क्या होंगे। देखो आप खुद ही बताओ, अगर त्रिभुज की समान भुजाएं हैं, समान भुजा, बोलो बोलो, तो समान भुजा के सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं, चाहे समद्विबाहु त्रिभुज ले लो चाहे समकोण त्रिभुज ले लो, तो वो भी समान होते हैं। अरे भुजा बराबर तो समान, समद्विबाहु में क्या है इसके ये होते हैं, चाहे राइट एंगल में ले लो भाई, समद्विबाहु राइट एंगल, इंग्लिश में बोलते हैं आइसोस्केलस राइट एंगल ट्रायंगल, समद्विबाहु समकोण त्रिभुज, इसमें समान भुजा, इसके सामने का कोण और ये दोनों पैंतालीस पैंतालीस भी तो होते हैं, तो ये चीजें तो समान होते हैं। ये क्वेश्चन आ गया, अब बच्चा घबरा गया, कहता वाई दिस कोलावरीडी। जितना बड़ा क्वेश्चन उतना आसान। देखो अगर इसको सॉल्व करोगे तो समय खाएगा। आप ऐसा करो x बराबर वन चिपका दो, अब कह दो सर जीरो चिपका दे तो ये जीरो से मुद्दा ही खत्म हो जाएगा, इसलिए जीरो नहीं। अब यहां देखो वन चिपका रहा है तो वन माइनस एट ऐसे, दो प्लस पांच माइनस तीन, दो माइनस एक ऐसे, एक प्लस दो प्लस चार ऐसे, एक माइनस नौ ऐसे, एक माइनस दो ऐसे, ऊपर आया माइनस सात, ये कितना चार, ये एक, ये सात, ये माइनस सात और ये माइनस का एक। अब इसे कट्टा पिट्टी कर लो, हैप्पी बर्थडे दया, कुछ गड़बड़ तो नहीं हुआ? अच्छा ये आठ है, देखो एक में से नौ गया आठ। सर आपको कैसे मालूम चला? अरे कट ही नहीं रहा, मैं क्या करूं? ऊपर सब इन, ऊपर डंडी देख रहे हो, न्यूमरेटर है, डिनोमिनेटर बचना ही नहीं है, तो चार कैसे बचेगा दया? ये सब चीजों पे ध्यान देना पड़ता है। ये माइनस माइनस प्लस, चार से भाग दोगे तो ये दो आया। कुछ और गड़बड़ किया है क्या? रुक जाओ एक बार फिर से करते हैं, क्योंकि मेरा दिमाग का दही हो रहा है, कहीं गड़बड़ ना हो जाए। एक बार सॉरी सॉरी, एक बार हमने x बराबर वन रखा, वन माइनस एट ऐसे आएगा, टू प्लस फाइव माइनस थ्री ऐसे आएगा, टू माइनस वन ऐसे आएगा, वन प्लस टू प्लस फोर ऐसे आएगा, और ये वन माइनस नाइन ऐसे, वन माइनस टू ऐसे। यहां से ऊपर माइनस का सात आ गया, सात में से तीन गया, ये प्लस का चार हो गया, ऊपर एक हुआ, चार दो छह एक सात ऐसे हुआ, माइनस का आठ ऐसे हुआ। लो देखो यहां, अच्छा यहां पर तो उस टाइम लिखा भी था, शायद माइनस का वन ही आया था, ठीक है वही आया। मुझे कभी कभी लगता है ना कहीं खेला ना हुआ। ये प्लस हो जाएगा।
माइनस का टू, कोई ऑप्शन ही नहीं मैच कर रहा है, ज्ञान ज्यादा दे दिया क्या? क्वेश्चन सही है मेरे भाई? अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक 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 ठीक, ये हाँ पी स्क्वायर माइनस का टू लिखा हुआ है। देखो मैं एक्चुअल में बार बार ये कर रहा था, आप मेरा थोड़ा सा अपर लेवल में चलता है दिमाग, मैं आपको साफ बताऊं, मैं यहां पर पी ये माइनस का टू आया, मेरा दिमाग ये चल रहा था कि इसमें जब वन वन रख रहे हैं तो ये माइनस टू ही नहीं आ रहा है, ठीक है, पर बाद में ये देखा कि पी स्क्वायर माइनस वन है। अरे देवताओं अब तो हो गया, पी का मान है तो दो का स्क्वायर चार माइनस एक, आंसर आना है तीन, ये चीज है। वही हम सोचे माइनस आ ही नहीं रहा है एक्स बराबर वन रखने में, कहां से हम झोंके पड़े हैं। आप नहीं समझते, मैं एक स्टेप आगे का दिखता है, जब आप भी अभ्यास कर रहे होगे तो आपको भी दिख रहा होगा। अब रखो one minus six plus eight नौ, यही आंसर हो गया पहला वाला। अब देखो बाकी किसी में नहीं आएगा, ये ग्यारह में से छह गया, अब एक एक रख रहे हैं ना, ग्यारह में से छह गया पांच आएगा, यहां सत्रह हो जाएगा, यहां बढ़ता ही चला जाएगा, तो पहला आएगा। समझ गए, ये चीज है। और एक चीज के कारण मुझे दिख ही नहीं रहा, मैं ऊपर पी स्क्वायर माइनस वन देख ही नहीं रहा था, झोंके पड़ा था। तो x बराबर वन रखने पर इसका आंसर आ जाएगा। एक बच्चा कह रहा है गुरुजी फाउंडेशन बैच क्या है, देखो सब त्याग दो, अभी इसको पढ़ो, व्हाट्सएप मैसेज करना, सबकी बीमारी अलग अलग होती है। प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पे जन्मे छह बच्चों की आयु का योग बयालीस वर्ष है, सबसे बड़े बच्चे का। अब देखो ये दो दो वर्ष का जो अंतर है ना, उसके लिए आप यहां पर देखो छह बच्चों का औसत ले लो, छह से भाग तो सात आया, तो तीन इसके आगे तीन इसके पीछे, क्योंकि छह लोग हैं, औसत में ये रहेगा नहीं, लेकिन दो दो का गैप है तो छह से सात से पहले छह आता है, इसमें दो कम करोगे चार, इसमें कम करोगे दो, छह के बाद दो जोड़ोगे आठ, आठ में दो जोड़ोगे दस, दस में दो जोड़ोगे बारह, तो बड़े बच्चे की आयु कितनी होगी, बारह होगी। ये सब आपने एवरेज चैप्टर में पढ़ा होगा, पहले समझो। छह बच्चे यानी इवेंट टर्म्स की बात कर रहा, अगर पांच बच्चे होता तो जो उसका औसत होता है वो सीरीज में होता है, लेकिन छह बच्चे तो जो इसका औसत होगा वो सीरीज में नहीं होगा। बयालीस बटा छह सात, सात सीरीज में नहीं, और कह रहा दो वर्ष के अंतराल में है, तो छह सात में, समझ गए ना, तो एक इधर कम करोगे तो छह, इधर जोड़ोगे तो आठ, छह और आठ बन गया ना। अगर बड़ा चाहिए तो आठ में दो, क्योंकि दो दो साल का गैप है, आठ दो दस, दस दो बारह, समझ गए।
कहता है इसका मान बताओ। अब इसमें कौन सा हम रॉकेट साइंस लगा दे, 50 का क्यूब कर लो, 2 का क्यूब कर लो, 20 का, तो हमें 50 का मान लो क्यूब नहीं मालूम, 5 का तो मालूम है ना 125, 2 का नहीं मालूम तो ए, 20 का नहीं मालूम, 2 का 8 होता है ना, तो बस 133, 133 जिसमें है वही आंसर, क्योंकि बाकी तो 10 का मल्टीपल यानी 1000 का गुणा ही हो जाएगा। ये क्वेश्चन इसी पैटर्न के सीएचएसएल में भी आए, यूपी पुलिस कांस्टेबल में आए, यानी ये पैटर्न का क्वेश्चन अब आता ही है, मेरे सेट में नहीं तो किसी और के सेट में। सीमा और दर्शन की आय का अनुपात सेवन इज टू फाइव है, बहुत अच्छी बात, दिस इज द इनकम। और 12,000 9,000 की बचत करते उनके बाद वह यानी एक्सपेंडिचर 17 और 12। अच्छा एक बात को समझना, 12,000 को हम 12 के भाई ये, और इसको हम 9 के लिख रहे हैं, के इसलिए लिख रहे हैं कि 3 जीरो लगाना कष्ट में लगता है। अब पहले इनकी इनकम निकाल लो, क्योंकि आगे चलकर हमसे सीमा और दर्शन का व्यय पूछा गया है, बड़े प्यार से निकाल लेंगे, समझना। एरो मेथड, बारह सत्ते चौरासी, सत्रह पचे पिचासी, यानी एक आया अंतर। बारह नवैया एक सौ, ए, बारह बरैया एक सौ चवालीस, सत्रह नवैया एक सौ बावन, सत्रह नवैया एक सौ बावन होता है नहीं, एक सौ तिरपन होता है, और एक सौ चवालीस ऐसे, इसका अंतर आया 9, तो 9 के यानी एक बराबर 9000 के। अब हमसे कह रहा है कि एक्सपेंडिचर बताओ, तो ये 12 है ना, ये सात पांच बारह, बारह नौया यानी 108 के इनकी टोटल इनकम हो गई थी, और सेविंग अगर देखा जाए तो 21 के इनकी सेविंग हो गई थी। इन दोनों का अंतर 87 के ही इनका एक्सपेंडिचर हो जाएगा। बोलो हाँ, तो 87 के यानी 87,000 इज द राइट आंसर। ये सबको आना चाहिए। इनकम का रेशियो सात पांच, एक्सपेंडिचर सत्रह बारह। अब के का मतलब कुछ लोग कह रहे होंगे के का होता है, अरे यूट्यूब में पढ़ाई कर रहे हो, किसी के टेन के सब्सक्राइबर, किसी के हंड्रेड के सब्सक्राइबर, तो के मतलब थाउजेंड आजकल चलन में चल रहा है। हाँ, जो कह दो सर के का मतलब थाउजेंड कहां से आ गया, आप तो अब धरने में बैठेंगे, समझे। ये इनकम, ये एक्सपेंडिचर, इनकम में एक्सपेंडिचर घटाते हो तो सेविंग आती है। निंजा टेक्निक ये सत्रह गुणे नौ, बारह गुणे बारह, अंतर आया नौ के यानी नौ हजार के। सत्रह, ए, सात गुणे बारह चौरासी, सत्रह पिचासी, अंतर आया एक, एक बराबर नौ के। अब इनकम तो कह रहा टोटल एक्सपेंडिचर बताओ ना कुल, तो इनकम बारह नौया एक सौ आठ, सेविंग इक्कीस के, तो अंतर सत्तासी के। कैसा लगा ये क्वेश्चन? और ट्रस्ट करो इसको तैयार करना है।
चलिए 27 के बाद 28 नंबर। देखो यहां मैंने लिखा है क्योंकि पीपीटी आप देख रहे होगे, इसको जूम करना तो आपको कम विजिबल होगा, पीपीटी में दिख जाएगा। मैंने कहा लाओ लिख देते, फ्री बैठे हैं। सभी मूल्य करोड़ों में दिए गए। कह रहा है सुरक्षा और शिक्षा पे खर्च की निधि का अंतर, सुरक्षा यानी सिक्योरिटी, शिक्षा यानी एजुकेशन का अंतर 40 आ गया। स्वास्थ्य पे खर्च की निधि, स्वास्थ्य, स्वास्थ्य का हेल्थ 60 है, का योगफल, बस कितना आसान क्वेश्चन, 100 इज द राइट आंसर। बोलो हाँ, क्लियर है मेरे प्यारे दोस्तों? तो ये सेट हमारा कंप्लीट होता है, क्लियर।